Hello everyone, today we'll discuss one of the pro chapters from our Hindi book that is Janani Janmabhumi. So let's start. तो ये निबंध किसके बारे में है पहले हम जानेंगे, उसके बाद हम इस विषय के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिए, यह निबंध हमारी जन्मभूमि यानी हमारी जन्मभूमि कौन है, उड़ीसा, जिसके भी और भी बहुत सारे नाम हैं जैसे कि उत्कल, कलिंग, कौशल आदि। उड़ीसा के बारे में काफ़ी जानकारी देता है। तो ये चैप्टर को पढ़ने के बाद हम किसके बारे में जानकारी पाएंगे, तो हमारी जन्मभूमि के बारे में। तो हमारे जन्मभूमि कौन है, उड़ीसा। उड़ीसा के और भी बहुत सारे नाम हैं जैसे उत्कल, कलिंग, कौशल। ठीक है, तो कलिंग के लोग बड़े वीर और साहसी होते हैं। जो उड़ीसा के लोग होते हैं वो बड़े क्या होते हैं, वीर होते हैं और साहसी होते हैं, करेजियस होते हैं। कलिंग के, कलिंग की सेना ने सम्राट अशोक की सेना के साथ मुकाबला किया था। जो कलिंग के सेना थे वो किसके साथ मुकाबला किए थे, तो सम्राट अशोक के साथ। बहुत लोग मारे गए। तो उस युद्ध में बहुत सारे लोग मारे गए थे। मध्यकाल में उड़ीसा के गजपति राजाओं ने गंगा से गोदावरी तक अपना राज्य फैलाया था। तो मध्यकाल में जो गजपति यानी राजाएं थे, ठीक है, गजपति के राजाओं थे, उन्होंने कहाँ से कहाँ तक, गंगा से गोदावरी तक अपना राज्य फैलाया हुआ था। आज वह गौरव अतीत में डूब गया है। उत्कल भूमि मंदिर मूर्तियों बनाने की कला है, कला में मशहूर, मशहूर थी। जो उत्कल भूमि है यानी उड़ीसा, वो मशहूर यानी फेमस किस लिए थी, मंदिर मूर्तियाँ बनाने के लिए। जो हमारे उड़ीसा में भुवनेश्वर है उसे हम क्या कहते हैं, मंदिर मालिन का शहर कहते हैं। अगर आप कभी जाओगे तो घूमोगे तो जान पाओगे तो भुवनेश्वर में कितने सारे मंदिर हैं, कितने सारे मूर्तियाँ हैं। ठीक है, यहाँ की चित्रकला, चित्रकला तथा अन्य शिल्पकला देश विदेश में प्रख्यात थी। उड़ीसा का वर्तमान फिर से उत्साहजनक हुआ। स्वतंत्रता के बाद यहाँ अनेक छोटे बड़े उद्योग तथा कारखाने स्थापित हुए हैं। तो जब हम स्वाधीन बने उसके बाद में हमारे उड़ीसा में बहुत सारे उद्योग यानी कारखानाएं स्थापित हुई हैं। कई बंदरगाहों की स्थापना हुई है। यह प्रांत आज प्रगति के पथ पर चल रहा है। तो देश स्वाधीन होने के बाद हम बहुत आगे निकल चुके हैं और हम प्रगति के पथ पर यानी सफलता के ओर जा रहे हैं। तो आइए देखते हैं निबंध में क्या लिखा हुआ है। तो आपको पता चल गया है कि janani janmabhumi यानी हमारी जन्मभूमि उत्कल उड़ीसा यानी कौशल के बारे में बहुत सारी जानकारी दी गई है इसमें। <clears throat> तो चलिए शुरू करते हैं। तो देख, तो देखो, यह दुनिया बड़ी अजीब है। ये दुनिया कैसी, ये दुनिया कैसी है, अजीब है यानी अद्भुत है। क्या क्या नहीं है इसमें, बड़े बड़े पहाड़ हैं, घने जंगल हैं, कल कल करती नदियाँ बहती है। तो ये जो दुनिया है वो बड़ी अजीब है यानी अद्भुत है। क्यों अजीब है? क्योंकि इसमें बहुत सारे चीज़ें हैं, जैसे कि क्या, बड़े बड़े पहाड़ हैं, घने जंगल है, बड़े बड़े पहाड़ इसमें हैं, घने जंगल हैं, कल कल करती नदियाँ बहती है, तो नदियाँ कैसी बहती है? कल कल करके बहती है। झरने झरती हैं, सागर गरजते हैं। तो आपको पूछेगा सागर डैश करते हैं, सागर गरजते हैं। किस्म किस्म के पेड़ पौधे पशु पक्षी नर नारी हैं। ये जो हमारा दुनिया है यहाँ किस्म किस्म के यानी प्रकार, विविध प्रकार के पेड़ पौधे यानी वृक्षलता, पशु पक्षी, नर नारी जो यहाँ पर मनुष्य रहते हैं, सब क्या एक दूसरे के साथ समान है? नहीं, हमारा उड़ीसा का कल्चर कोई अलग अलग होता है। दूसरे अगर आप दूसरे स्टेट में जाओगे तो उसका कल्चर भी कुछ अलग होता है। अगर आप दूसरे कंट्री में भी जाओगे तो उसका परंपरा भी कुछ अलग होता है। यानी देख रहे हैं आप कितने सारे डिफरेंसेस है, still there is unity in us. ठीक है, तो भला है तो बुरा भी है, तो हर दिन तो भला नहीं जाता कि हर दिन बुरा भी नहीं जाता, कभी भला है तो कभी बुरा भी है, कभी अच्छा दिन चल रहा है कभी बुरा दिन भी चलेगा। तुलसीदास कहते हैं, तो तुलसीदास क्या कहते हैं? जड़ चेतन गुण दोषमय विश्व किन्न करतार। यहाँ जड़ चेतन, जड़ मतलब जिन लोग का जीवन नहीं यानी निर्जीव, चेतन मतलब सजीव, चर अचर, चर मतलब जो लोग चल पा रहे हैं, अचर मतलब जो लोग नहीं चल पा रहे हैं। तो हम हम क्या है, हम चर हैं क्योंकि हम चल सकते हैं, लेकिन पेड़ पौधे उनका जीवन तो होता है लेकिन वो चल फिर नहीं सकते। यह विविधता का भंडार है। तो हम जिस दुनिया में रह रहे हैं उसमें क्या है, विविधता है बहुत सारे। अच्छे लोग अच्छाई को चुनते हैं, जैसे हंस दूध पी लेता है और पानी छोड़ देता है। तो जो लोग अच्छे हैं वो लोग अच्छे अच्छे को चुनेंगे, जो लोग बुरे हैं वो लोग बुरे को चुनेंगे। आप मान लो ये जो अब ऑनलाइन क्लासेस चल रही है, तो आप क्या फ़ोन के सहारे क्लास कर रहे हो? एक फ़ोन एक ऐसी चीज़ है जिसमें अच्छे चीज़ भी है बुरे चीज़ भी है। ये किसके ऊपर डिपेंड करता है? ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप उसमें से क्या चुनोगे। कुछ लोग ऐसे हैं जो आज ऐसे वीडियो देख रहे हैं क्योंकि उन्हें अपना कैरियर का फिक्र है। वो चाहते हैं कि मैं पढ़ाई लिखाई कर लूँ, एक अच्छा इंसान बन जाऊँ, फिर अच्छे से सेटल हो जाऊँ। कुछ लोग ऐसे हैं जो लोग जो लोग घर में कहते हैं कि मुझे एक फ़ोन चाहिए ताकि मैं क्लासेस कर सकूँ, फ़ोन ले आते हैं फिर जाके कुछ अनाप शनाप करते रहते हैं। मतलब क्या पढ़ाई वढ़ाई नहीं, कुछ और काम जैसे कि सोशल मीडिया, गेमिंग वगैरह बहुत सारी चीज़ें। यानी इसका मतलब नहीं है कि मैं बोल रही हूँ कि वो सब चीज़ गलत है, आपको चुनना पड़ेगा क्या अच्छा है क्या बुरा है। वो सब चीज़ मतलब अगर हर चीज़ अगर लिमिट में रहे ना तो अच्छा है, ठीक है। सबका अपना अपना लिमिट होता है। अगर कोई भी चीज़ लिमिट से ज़्यादा हो गई तो वो क्या होता है, बहुत बुरा होता है। अगर हम आपके एज को देखें तो आपके लिए क्या सही है, पढ़ाई वढ़ाई करना। तो जो लोग पढ़ाई को छोड़कर दूसरे काम में मन देते हैं वो क्या बुराई को चुनते हैं, ठीक है।
अगर जो लोग आज इस वीडियो को देख रहे हैं, यानी कि कुछ भी स्टडी मटेरियल्स पढ़ रहे हैं, क्या कुछ भी पढ़ाई के दूसरी वीडियो देख रहे हैं, तो वो लोग क्या है, अच्छे हैं, इसीलिए उन्होंने अच्छाई को चुना। ठीक है, ऐसे है एक हंस। हंस क्या करता है, हंस हमेशा दूध पी लेता है और पानी छोड़ देता है। हंस एक ऐसे जीव है जो दूध और पानी को अलग कर सकता है। अगर आप पानी और दूध मिला के हंस के पास रख दो तो हंस क्या करेगा, हंस दूध पी लेगा और पानी छोड़ देगा। इस इसका मतलब क्या है, हंस अच्छाई को चुनता है। तो इस संसार में अच्छाई और बुराई मिलजुल के रहते हैं। हमारा काम है हम अच्छाई को चुनेंगे। अगर हम अच्छाई को चुनेंगे तो हम बड़े होकर अच्छे इंसान बन सकेंगे। तो देखो, संसार हर पल बदलता भी रहता है, ऋतुएं बदलती है तो आपको पता है ऋतुएं, अब ठंडी के मौसम चल रहा है तो इसका मतलब नहीं है कि सालों भर ठंडी ही पड़ेगी, गर्मी भी होगी, ठीक है, बारिश भी होगी। तो संसार हर पल क्या रहता है, बदलता रहता है। मतलब अब सुबह है तो शाम भी होगी, रात भी होगी, अब ठंड हो रहा है, बारिश भी हो सकती है, गर्मी भी आ सकती है, ठीक है, कोई भी स्थिर नहीं रहता। संसार क्या करता है, हर पल बदलता रहता है, ऋतुएं भी बदलती रहती है। मौसम कभी सुहावना होता है तो कभी डरावना। जब साइक्लोन होती है तब क्या होती है, जोर से बारिश होती है, काले बादल छा जाते हैं, ठीक है, जोर जोर से हवा चलती है, तो उस टाइम क्या लगता है, मौसम एकदम डरावना लगता है, ठीक है। अभी जो मौसम है वो वो क्या है, वो सुहावना है। क्यों, ज़्यादा गर्मी नहीं है, ज़्यादा ठंड नहीं है, हवा धीरे धीरे चल रही है, ठीक है। तो कभी सुहावना रहता है मौसम तो कभी डरावना भी रहता है। कभी जानलेवा गर्मी तो कभी कड़ाके सर्दी। तो कभी कभी क्या होता है, अभी तो आ रही है गर्मी के मौसम तो जानलेवा गर्मी होगी। अभी जो चल रही है वो क्या है, सर्दी चल रही है। जहाँ हरी भरी फसल आती है वहाँ अकाल भी पड़ता है। तो जहाँ फसल होता है, अच्छी अच्छी तरह से फसल हो जाती है, वहाँ कभी कभी अकाल भी पड़ जाती है, यानी कुछ खाने को पीने को नहीं मिलता। आदमी कभी सुख चैन से जीता है तो कभी दुखी हो जाता है। तो आदमी सुख चैन, तो ये जो सुख है और दुख है वो कभी स्थिर नहीं रहते हैं, कभी सुख तो कभी दुख, ऐसे चलते रहते हैं, यानी कभी खुशी कभी गम, ठीक है। कहीं अमीरी है तो कहीं गरीब। तो बहुत लोग ऐसे हैं जो अमीर हैं तो और भी कुछ लोग हैं जो गरीब हैं। अच्छे दिन जल्दी उठ जाते हैं। जब अच्छे दिन चलते रहते हैं तो हमें कुछ भी पता नहीं चलता, तो ऐसा लगता है कि अच्छे दिन जल्दी उठ जाते हैं। बुरे दिन जब आप किसका इंतज़ार करते हैं तो क्या लगता है कि वक्त धीरे धीरे गुजर रहा है। ठीक उसी तरह जब दिन बुरे होते हैं तो हमें लगता है कि बुरे दिन हौले हौले यानी धीरे धीरे सरकते हैं और अच्छे दिन जल्दी जल्दी उठ जाते हैं। लोग कहते हैं यह जिंदगी भी क्या है, चार दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात। ମାନେ ଯୋଉଟା କହିବାକୁ ଗଲେ ଏଇ ତ ଜୀବନ ଦକ୍ଷିଣା ପବନ ନା କ'ଣ କିରେ, जीवनटा कौन होची चेंज होची सबुबेले। जीवन कौन, लोग कहते हैं ये जिंदगी भी क्या है, क्या है ये जिंदगी, चार दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात। चार दिन का चांदनी मतलब कभी खुशी कभी गम, ठीक है। चार दिन की चांदनी, ये जो चांदनी है ना, फिर लगता है क्या हमें कि चांदनी जो है चार दिन की, मतलब जो खुशी होती है वो स्वल्प समय के लिए होती है, और जो दुख होते हैं हमें लगता है कि क्या बड़ी लंबी चलती है, लेकिन ऐसा नहीं होता। जब सुख के मतलब जब अच्छे दिन चल रहे होते हैं तो हमें लगता है क्या वक्त जल्दी निकल गया, लेकिन जब बुरे दिन चलते रहते हैं तो हमें क्या लगता है कि वक्त धीरे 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 सरकता है। जब आप किसका इंतज़ार करते हो तो आपको क्या लगता है कि जैसे वक्त गुजरता नहीं, धीरे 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 चल रहा है। अगर आप कुछ मज़ा मस्ती कर रहे हो कि अपने दोस्तों के साथ वक्त बिता रहे हो, उनके साथ खेल रहे हो, तो ऐसा क्या लगता है कि वक्त जल्दी जल्दी चला गया, ठीक है। तो यही है, जब सुख के दिन होते हैं वो क्या होते हैं, जल्दी से उठ जाते हैं, और जो दुख के दिन होते हैं वो धीरे धीरे सरकते हैं, ठीक है। यह मनुष्य भी अजीब प्राणी है। मनुष्य क्या है, एक अजीब प्राणी है, वो अंधेरा रात से डरता नहीं, लड़ता है। जब मनुष्य अंधेरी रात से डरता नहीं, लड़ता है। सपोज कुछ लोग ऐसे होंगे जिनका SA-1 एग्ज़ाम बहुत ही अच्छा गया होगा, अगर कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनका SA-1 एग्ज़ाम अच्छा नहीं गया, तो वो लोग क्या करेंगे, सो जाएंगे कि नहीं हमारा SA-1 तो अच्छा नहीं गया तो हम SA-2 भी नहीं देंगे, नहीं पढ़ाई करेंगे, सो जाएंगे। ऐसा होता है कि नहीं होता है? ऐसा तो नहीं होता है ना। हम सोचते हैं ठीक है अगर SA-1 खराब गया तो हम क्या करेंगे, SA-2 के लिए पढ़ाई शुरू करेंगे, ठीक है। तो यही है, हम लोग क्या अंधेरी रात से डरते नहीं, लड़ते हैं। हम लोग क्या परेशानी से डरते नहीं, हम लोग उसके साथ लड़ते हैं। वो हर दुख को झेलता है, हर दर्द को सहता है। इंसान क्या करता है, जो भी दुख होता है, दर्द होता है, पीड़ा होता है, उसे झेलता है, यानी उसका सामना करता है। झेलने का मतलब क्या, सामना करता है। और क्या करता है, हर दर्द को सहता है। जो आदमी है वो अंधेरी रात से नहीं डर कर उसके साथ उसके साथ लड़ता है, अपने हर दुख दर्द को झेलता है, दर्द को सहता है, भागता नहीं। चार दिन की चांदनी की तलाश में उन चंद दिनों के सुख के लिए प्रकृति से भी लड़ता है। कभी-कभी इंसान क्या करता है, वो चार दिन के चांदनी के लिए यानी खुशी पाने के लिए वो प्रकृति से भी लड़ जाता है, उस पर कब्जा जमाना चाहता है, क्योंकि आशा से ही आकाश थमा है। ये जो है ना, ये एक लाइन बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। ये शॉर्ट क्वेश्चन में आ जाता है, आशा से ही आकाश थमा है, डैश से ही आकाश थमा है, आशा से, आशा से ही डैश थमा है। ଆଶା ଆକାଶ, ତମେ ଭାବିନିଅ ଆଶା ଆଉ ଆକାଶ ତମର ଦି ଜଣ ଫ୍ରେଣ୍ଡ, ଠିକ ଅଛି। ଆଶା ଆଉ ଆକାଶ ଦି ଜଣ ଭାଇ ଭଉଣୀ ଭାବିନିଅ। ଆଶା ଆଉ ଆକାଶ ତମର ଦି ଜଣ ଫ୍ରେଣ୍ଡ, ଆଶା ଆଉ ଆକାଶ ହଉଛନ୍ତି ଦି ଜଣ ତମର, ଦି ଜଣ ସେମାନେ ଭାଇ ଭଉଣୀ। ତ ଆଶା ଯୋଉଠି ଅଛି ସେଇଠି ହେଉଛି କ'ଣ, ଆକା-, ଆଶା ପାଇଁକି ତମର ଆକାଶ ଅଛି। ତାହେଲେ ଆକାଶ କାହା ପାଇଁ ଅଛି, ଆଶା। ଆଶା କିଏ, ତା ଭଉଣୀ, ଠିକ ଅଛି।
मनुष्य की यह अदम्य जिज्ञासा नया नया इतिहास रचती है। ये जो मनुष्य की जिज्ञासा है यानी उसका जानने की इच्छा, जिज्ञासा मतलब जानने की इच्छा, ये जो मनुष्य के अंदर जिज्ञासा है उसके उद्यम यानी प्रचेष्टा से वो क्या कहता है, नया नया इतिहास रचता है। वो यह उसके उत्थान और पतन पतन की कहानी है। मतलब उत्थान मतलब क्या, अप एंड डाउन जो लाइफ में होता है, कभी कभी इंसान बहुत ऊपर चल जाता है, कभी कभी नीचे आ जाता है, नीचे आ जाता है मतलब बुरे दिन आ जाते हैं। तो ये जो अच्छे दिन है ये बुरे दिन है, these are like the two sides of a coin. मतलब क्या, अच्छे दिन जिस तरह रहेंगे उसी तरह बुरे दिन रहेंगे। ऐसा नहीं है कि सिर्फ अच्छे दिन चलता रहेगा, ऐसा भी नहीं है कि हर दिन बुरा दिन ही चलता रहेगा। तो कुछ दिन अच्छा रहेगा, कुछ दिन बुरा भी रहेगा, ठीक है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें पेशेंस यानी धैर्य रखकर उस दुख दर्द को सहना पड़ेगा, उसके साथ झेलना पड़ेगा, उस अंधेरों को यानी उन समस्याओं के साथ हमें लड़ना पड़ेगा, ठीक है। तो आज तक इतना ही, और जो बाकी का है ना वो हम नेक्स्ट क्लास में देख लेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अगर किसी भी प्रकार का डाउट है आपके मन में तो कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए, मैं पूरी कोशिश करूँगी उसे समाधान करने के लिए। And one most important thing is don't forget to subscribe my channel. Thank you.